नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari भारत में। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं भारत के प्रसिद्ध मंदिर और संस्थापकों के बारे में। संस्थापक और उनकी शैली क्या है, मतलब मंदिर कौन सी शैली के अंदर बनाया गया है, किसने बनाया है, किस राजा ने बनाया है, किस वंश के राजा ने बनाया है, ये मंदिर जो बनाया है ये कहाँ पर है, किस राज्य के अंदर है, राज्य में किस ज़िले के अंदर है, सभी बातों के बारे में इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों आप सभी को बताते हैं, अगर आप जीके पढ़ते हैं और अगर आप कॉम्पिटिटिव लेवल एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप एसएससी के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे एनटीपीसी ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं, या फिर कोई एमपीपीएससी, यूपीपीएससी, बीपीएससी किसी भी इस प्रकार के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, टीचर की related exam, TET, super TET या फिर सीटेट की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप डिफेंस के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों आप सभी को बता दूँ इस चैनल पर जीके पढ़ाया जाता है और हम आपको फिफ्टी ऐसे टॉपिक बताने वाले हैं, पढ़ा रहे हैं, जिनके अंदर से आपके अगर 50 नंबर का पेपर आ रहा है तो कम से कम कम से कम यकीनन मानिए 25 क्वेश्चंस उन 50 टॉपिक से ही आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, आज की वीडियो के अंदर हम प्रसिद्ध मंदिर और संस्थापकों से रिलेटेड है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा आपको वीडियो कैसा लगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों अब आ चुका हूँ मैं अपने पेज पर और सबसे पहले देखते हैं पहला मंदिर कौन सा है, सबरीमाला मंदिर है। ये सबरीमाला मंदिर कहाँ पर है, तो ये केरल के अंदर है। कहाँ पर है सबरीमाला मंदिर? केरल के अंदर है। यहाँ पर आपने देखा था सुप्रीम कोर्ट में ये केस चला था और यहाँ पर महिलाओं को जाने की अनुमति नहीं थी, मतलब इस मंदिर के अंदर महिलाओं को जाने की अनुमति नहीं थी सबरीमाला मंदिर के अंदर। अब केरल की बात करें तो पेरियार टाइगर अभ्यारण्य में स्थित एक प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है, यानी कि जो ये आपका सबरीमाला मंदिर है केरल के अंदर। केरल में भी पेरियार टाइगर अभ्यारण्य है, उसमें प्रसिद्ध एक हिंदू मंदिर है। यहाँ विश्व का सबसे बड़ा वार्षिक तीर्थ यात्रा होती है। देखिए सबसे बड़ा प्रश्न ये है कि विश्व की सबसे बड़ी वार्षिक तीर्थ यात्रा कहाँ पर होती है, तो यहीं पर होती है, सबरीमाला मंदिर के अंदर, पेरियार टाइगर अभ्यारण्य के अंदर जो है, जो कि एक हिंदू मंदिर है और केरल के अंदर स्थित है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों तंजापुर में बृहदेश्वर का मंदिर। देखिए हिंदू मंदिर का निर्माण किसने करवाया? अगर बृहदेश्वर मंदिर की बात करें तो राज राजा चोल फर्स्ट ने, राज राजा चोल फर्स्ट ने इस मंदिर का निर्माण करवाया, तंजापुर का बृहदेश्वर मंदिर। 1003 से 1010 एडी के बीच में इसको बनाया गया था। बृहदेश्वर टेम्पल या फिर इसको राज राजा वर, बरम राजराजेश्वरम मंदिर कहा जाता है, मतलब बृहदेश्वर मंदिर या फिर राजराजेश्वर मंदिर टेम्पल भी इसको कहा जाता है। तमिलनाडु के तंजापुर में कावेरी नदी के दक्षिण तट पर स्थित शिव को समर्पित है, यानी कि भगवान शिव को समर्पित है ये मंदिर, तमिलनाडु के तंजापुर में स्थित है।
अब नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट जो है ये जो आपका यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज में कब शामिल किया गया था? 1987, 1987 में इसको तंजापुर के बृहदेश्वर मंदिर को विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया था। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट है अपना विरूपाक्ष मंदिर किस भगवान को समर्पित है? तो विरूपाक्ष मंदिर लॉर्ड विरूपाक्ष यानी कि भगवान शिव को समर्पित है। हम्पी कर्नाटक में ये स्थित है और किसने बनाया था? तो लक्कन दंदेश सा ये इन्होंने बनाया था और नायका under the rural Devaraya second, यानी कि वहाँ के मतलब ये जी के वहीं का है, ठीक है। तो लॉर्ड विरूपाक्ष मंदिर जो कि भगवान शिव को समर्पित है, कर्नाटक के हम्पी में स्थित है। कहाँ पर है? कर्नाटक के हम्पी में। और आपको पता होगा विजयनगर राज्य जो था उस टाइम पर, तो विजयनगर की जो राजधानी थी, विजयनगर की राजधानी थी, तो वहीं का एक हम्पी जिला था, ठीक है। नेक्स्ट है द्रविड़ शैली से निर्मित कौन सा मंदिर है? देखिए द्रविड़ शैली से निर्मित मंदिर की बात करें तो कांची में स्थित कैलाशनाथ मंदिर द्रविड़ स्थापत्य का एक प्रमुख उदाहरण है। यानी कि कांची में स्थित कैलाशनाथ मंदिर द्रविड़ स्थापत्य का एक प्रमुख उदाहरण है। पल्लवों ने द्रविड़ शैली को जन्म दिया। चोल काल में चोल काल में इसने ऊंचाइयां हासिल की, यानी कि पल्लवों ने इसको द्रविड़ शैली के अंदर बनवाया था और उसमें चोल शासकों ने इसमें क्या है, चोल काल जो आया था उसके अंदर इसने ऊंचाइयां हासिल की। नागर और द्रविड़ शैलियों में मिले जुले रूप से को बेसर शैली कहते हैं। देखिए आपसे पूछ सकता है बेसर शैली क्या होती है, तो एक होती है नागर शैली और एक होती है द्रविड़ शैली। द्रविड़ शैली साउथ की ओर होती है और उत्तर पूर्व की ओर नागर शैली होती है। दोनों शैलियों को अगर मिलाया जाता है तो बनती है बेसर शैली। कौन सी शैली बनती है दोस्तों? तो बेसर शैली बनती है। तो द्रविड़ शैली का मंदिर कौन सा है? कैलाशनाथ मंदिर है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट है उत्तरी भारत में मंदिर निर्माण शैली कैसी है। देखिए उत्तर भारत की ओर बात करें, उत्तर पूरब की, सॉरी उत्तर भारत की बात करें तो इसमें नागर शैली होती है, जबकि साउथ इंडिया की बात करें तो यहाँ पे द्राविड़ शैली होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और इन दोनों शैलियों को नागर शैली और द्रविड़ शैली, इन दोनों शैलियों को अगर मिला दिया जाता है तो शैली बन जाती है बेसर शैली, जो कि उत्तर और दक्षिण के बीच में के जो अंदर वाले मतलब बीच वाले जो हिस्से आते हैं, जैसे एमपी वगैरह आता है तो यहाँ पर महाराष्ट्र वगैरह आता है, तो यहाँ पर कौन सी शैली होती है? वेसर शैली होती है। नेक्स्ट है सिनेगॉग किससे संबंधित है? जिस प्रकार चर्च ईसाई धर्म से संबंधित है, ऐसे ही सिनेगॉग होता है यहूदी धर्म। यहूदियों की प्रार्थना स्थल होता है, यहूदियों मतलब हिंदुओं का मंदिर होता है, मुसलमानों की मस्जिद होती है, चर्च की जो ईसाइयों की चर्च होती है, ऐसे ही सिनेगॉग होता है यहूदी धर्म का।
चलिए नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों तो नेक्स्ट है कौन सा मंदिर तमिलनाडु में नहीं है। देखिए मैं आपको सीधा सीधा यही बता देता हूं कि तमिलनाडु के अंदर कौन कौन से मंदिर हैं। थोड़ा सा जूम कर देता हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए और आपको ये पता चल सके कि तमिलनाडु के अंदर कौन कौन से मंदिर हैं। तो तमिलनाडु के ये सभी प्रमुख प्रसिद्ध मंदिर हैं। किसी ना किसी एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन यहाँ से टकराता है। देखिए मीनाक्षी मंदिर की बात करें तो मीनाक्षी अम्मन टेम्पल, इसका पूरा नाम है, हम मीनाक्षी टेम्पल बोलते हैं लेकिन इसका पूरा नाम है मीनाक्षी अम्मन टेम्पल, जो कि मदुरई के अंदर स्थित है। कहाँ पर है? मदुरई के अंदर है। और ये मदुरई जो है वैगई नदी के किनारे पर है। कहाँ पर है? वैगई नदी के किनारे, थोड़ा सा इससे दूर है, लगभग चार पाँच किलोमीटर दूर है वैगई नदी से मीनाक्षी टेम्पल। नेक्स्ट है बृहदेश्वर टेम्पल, ये भी तंजावर में स्थित है। तंजावर में यानी कि तमिलनाडु के अंदर ही बृहदेश्वर मंदिर है। तो मीनाक्षी टेम्पल, बृहदेश्वर टेम्पल। तीसरा है श्री रंगनाथ स्वामी टेम्पल। श्री रंगनाथ स्वामी टेम्पल ये श्रीरंगम में है। कहाँ पर है? श्रीरंगम के अंदर। नेक्स्ट है जम्बू केशवरर टेम्पल, जो कि तिरुवन थिरुवनकुलम में है। नेक्स्ट है कांची कैलासन का मंदिर। चौथा है एकाम्बरेश्वरम मंदिर और अगला है रामनाथ स्वामी टेम्पल और अगला है कपिलेश्वरर टेम्पल। तो आप लोग यहाँ से अगर ये ध्यान रखें तो मीनाक्षी टेम्पल, बृहदेश्वर मंदिर, इन दो को ही याद रखिएगा। अगर आपको तीसरा रखना भी है तो आप कांची के मंदिर को रख लीजिएगा, बाकी इनमें से कोई सा पूछने को नहीं आएगा। तो जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है वो तो मैंने आपको बता दिया। मीनाक्षी टेम्पल मदुरई की नदी के मदुरई के शहर में है तमिलनाडु के अंदर, और बृहदेश्वर मंदिर तंजावर तमिलनाडु के अंदर स्थित है, ठीक है। और कांची कैलाश टेम्पल जो है वो आपका कांचीपुरम तमिलनाडु के अंदर स्थित है। ओके, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट है स्वर्ण मंदिर। स्वर्ण मंदिर आप में से किसने लोगों ने नहीं पता? बहुत सारे लोगों को पता है स्वर्ण मंदिर के बारे में। देखिए स्वर्ण मंदिर किस सिख गुरु ने बनवाया था? तो सिखों के चौथे गुरु थे गुरु रामदास। कौन थे? सिखों के चौथे गुरु थे गुरु रामदास। इन्होंने स्वर्ण मंदिर का निर्माण करवाया था। किसने करवाया था? स्वर्ण मंदिर का निर्माण करवाया था सिखों के चौथे गुरु रामनाथ ने। अगर बात करें इसको डिजाइन किसने किया था तो गुरु अर्जन देव ने। पंचम सिख गुरु थे, पांचवें सिख गुरु थे गुरु अर्जन देव, जिन्होंने इसको डिजाइन किया था स्वर्ण मंदिर का। गोल्डन टेम्पल का अन्य नाम श्री हरि मंदिर साहब है। मतलब इस जो स्वर्ण टेम्पल है, गोल्डन टेम्पल है, इसका नाम है श्री हरि मंदिर साहिब, इसका नाम है। अमृतसर के अंदर स्थित है। पंद्रह सौ पचासी से सोलह सौ चार ईस्वी तक इसको निर्मित किया गया था। अफगान हमलावरों ने उन्नीसवीं शताब्दी में इसे पूरी तरह से नष्ट कर दिया था, जो अफगान हमलावर थे। तब महाराज रणजीत सिंह ने इसे दोबारा बनवाया और इसे सोने की परत से सजाया था। मतलब स्वर्ण मंदिर का अगर पूरा का पूरा इतिहास देखें तो सिखों के चौथे गुरु रामदास ने बनवाया, डिजाइन किया था गुरु अर्जन देव ने, जो कि पंचम सिख गुरु थे। गोल्डन टेम्पल का दूसरा जो नाम होता है इसका नाम है श्री हरमंदिर साहिब। पंद्रह सौ पचासी से सोलह सौ चार ईस्वी तक निर्मित किया गया था। अफगान हमलावरों ने उन्नीसवीं शताब्दी में इसे पूरा तरह से नष्ट कर दिया था। तब राजा महाराज हर रणजीत सिंह ने इसे दोबारा बनवाया और इसे पूरे सोने की परत चढ़वाई थी। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों तो नेक्स्ट है गोल्डन टेम्पल स्वर्ण मंदिर की नींव किसने रखी थी? तो साईं मियाँ मीर नाम के एक मुस्लिम सूफी संत ने पंद्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में गोल्डन टेम्पल स्वर्ण मंदिर की नींव रखी थी। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों कामाख्या का मंदिर, तो ये जो कामाख्या का मंदिर है ये असम के अंदर है। असम के अंदर गुवाहाटी में है और गुवाहाटी शहर के पश्चिमी भाग के नीलाचल पहाड़ी पर स्थित है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। असम में, असम के गुवाहाटी शहर के पश्चिमी भाग के नीलाचल पहाड़ी पर स्थित है। कौन सी पहाड़ी पर? नीलाचल पहाड़ी पर। ये जो मंदिर है कामाख्या का मंदिर, कामाख्या माता का मंदिर असम में है और इस मंदिर में एक मेला लगता है, उसका नाम है अम्बुबाची का मेला। कौन सा मेला है? अम्बुबाची का मेला लगता है। चलिए नेक्स्ट है कोणार्क सूर्य मंदिर। देखिए कोणार्क सूर्य मंदिर, इसका दूसरा नाम हो रहा है ब्लैक पैगोडा। क्या कहते हैं इसको? ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है कोणार्क के सूर्य मंदिर को। ये पूरी उड़ीसा के अंदर स्थित है। सन उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया था। यह मंदिर सूर्यदेव को समर्पित है, भगवान सूर्यदेव को समर्पित किया गया है। बात करें इसको बनवाना, बनवाया किसने था, तो कलिंग आर्किटेक्चर थे स्टाइल में। बारह सौ पचासी ईस्वी में इसको पूर्वी गंग राजा राजवंश के राजा नरसिंह देव ने बनवाया था। यानी कि जो ब्लैक पैगोडा मंदिर है या सूर्य मंदिर है पूरी उड़ीसा में स्थित है। विश्व धरोहर स्थल में उन्नीस सौ चौरासी को शामिल किया गया। सूर्यदेव भगवान को समर्पित है और इसको बनवाने वाले थे गंग वंश के राजा थे नरसिंहदेव फर्स्ट। नरसिंहदेव फर्स्ट ने इसको बनवाया था। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट है, आ, ये क्वेश्चन हो चुका है। नेक्स्ट है कौन सा मंदिर चोल राजाओं के द्वारा निर्मित ग्रेट लिविंग चोला टेम्पल में नहीं है? देखिए बात करें कौन से हैं, तो तंजावुर में बृहदेश्वर मंदिर, built by the Tamil king Raja Raja Chola. Raja Raja Chola के द्वारा बृहदेश्वर मंदिर को बनवाया गया था। ये जो मंदिर है ये कहाँ पर है? अभी अभी मैंने बताया था तमिलनाडु के अंदर स्थित है। अगला है गंगेकोंडा चोलापुरम टेम्पल। ये जो बनाया था 1035 में राजेंद्र चोल ने बनवाया था गंगेकोंडा चोलापुरम टेम्पल। नेक्स्ट है दरासुरम में ऐरावतीश्वर मंदिर। ये जो बनाया था ये राजराजा चोल सेकंड ने बारहवीं शताब्दी में बनाया था। यह तीन चोल मंदिर मंदिर वास्तुकला की द्रविड़ शैली के अनुकरणीय उदाहरण है। देखिए साउथ के मैंने पहले ही बताया है कि जो साउथ की ओर है, दक्षिण भारत में है, ये सभी के सभी द्रविड़ शैली के अंदर बने हुए मंदिर हैं। अगर हम उत्तर भारत की बात करें, यानी कि उत्तर भारत की बात करें तो ये सभी के सभी नागर शैली के अंदर बने हुए मंदिर हैं। और जो नॉर्थ नॉर्थ और साउथ के बीच में, उत्तर और दक्षिण के बीच वाले हिस्से में बने हैं। ये सभी बेसर शैली के अंदर बने हुए मंदिर हैं। चलिए नेक्स्ट, हाँ इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल किया गया था उन्नीस सौ सतासी में। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट है आ, किस मंदिर का निर्माण चोल वंश के शासक द्वारा किया गया था? देखिए तंजावर का जो बृहदेश्वर मंदिर है, गंगईकोंडा चोलापुरम टेम्पल जिसको कहा जाता है, ये दारासुरम में ऐरावतेश्वर मंदिर, ये इन सभी को चोल वंश के शासकों ने बनाया था। यानी कि बृहदेश्वर मंदिर, गंगईकोंडा चोल चोलापुरम टेम्पल और दारासुरम ऐरावतेश्वर मंदिर, इन तीनों मंदिरों का निर्माण जो करवाया था चोल शासकों ने करवाया था। ये तीनों के तीनों कहाँ पर हैं? तमिलनाडु के अंदर स्थित हैं। नेक्स्ट है ताली परम्बा स्थित किस शिव मंदिर में महिलाओं को केवल रात्रि के आठ बजे के बाद प्रवेश करने की अनुमति है? तो राजराजेश्वरा टेम्पल जो कि केरल के अंदर है। केरल के अंदर मैंने अभी बताया था एक और मंदिर है सबरीमाला का मंदिर। कौन सा मंदिर है? सबरी बाला सबरीमाला का मंदिर। और मैंने आपको बताया था सबरीमाला मंदिर में कौन सा आ, मेला लगता है? तो मकर विलक्कू जो त्यौहार है, मकर विलक्कू त्यौहार भी होता है, मकर विलक्कू मेला भी होता है। तो ये मेला जो यहाँ पर सबरीमाला मंदिर के अंदर लगता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, उड़ीसा का लिंगराज मंदिर किस वास्तुकला का निर्माण किया गया? देखिए कलिंग आर्च आर्किटेक्चर के तहत इसको बनाया गया। उड़ीसा का लिंगराज मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, इसे किसने बनवाया था? तो इसे ययाति केसरी ने ग्यारहवीं शताब्दी में बनवाया था। यह भुवनेश्वर उड़ीसा में स्थित है। कहाँ पर है? उड़ीसा के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजुराहो के मंदिरों का निर्माण किस वंश के दौरान हुआ था? देखिए चंदेल शासक जो थे, चंदेल शासक जो थे इन्होंने खजुराहो के मंदिरों का निर्माण करवाया था। खजुराहो के मंदिर कहाँ पर हैं? तो ये एमपी मध्य प्रदेश के अंतर्गत आते हैं। कहाँ पर आते हैं? मध्य प्रदेश के अंदर हैं। अगर हम बात करें अजंता और एलोरा की जो गुफाएं होती हैं ये महाराष्ट्र के अंदर हैं। कहाँ पर हैं? महाराष्ट्र के अंदर। और खजुराहो के जो मंदिर हैं ये सभी मंदिर कहाँ पर हैं? मध्य प्रदेश के अंदर है। इसको वर्ल्ड हेरिटेज, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल किया गया था 1986 1986 में। Khajuraho group of monuments Chhatarpur Madhya Pradesh के अंदर ये स्थित है। मतलब जो खजुराहो के अंदर जितने भी मंदिर आते हैं ये सभी के सभी छतरपुर मध्य प्रदेश के अंदर स्थित हैं। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों दिलवाड़ा टेम्पल, दिलवाड़ा जैन मंदिर। ये जैनी मंदिर है, जैन मंदिर है और ये बोला जाता है बहुत बड़ा मंदिर है। राजस्थान के सिरोही जिले के माउंट आबू नगर में स्थित है। राजस्थान के सिरोही जिले के माउंट आबू नगर में। यहाँ पर दो प्रमुख मंदिर हैं। एक है बिमल बासाही मंदिर, प्रथम तीर्थकर आदि आदिनाथ को समर्पित 1031 में बना। दूसरा है लुन बासाही मंदिर जो कि बाईसवें तीर्थकर नेमिनाथ को समर्पित है। मतलब देखिए अगर जैन धर्म की बात करें तो जैन धर्म की बात करता है तो ये जो जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर थे ऋषभ देव थे। कौन थे? ऋषभ देव। और चौबीसवें तीर्थकर की बात करें तो महावीर स्वामी थे। अब ये जो तीर्थकर हैं ये प्रथम तीर्थकर आदिनाथ को समर्पित है। कौन सा मंदिर है? बिमल बासाही मंदिर और लुन बासाही मंदिर ये बाईसवें तीर्थकर नेमिनाथ को समर्पित है। यह मंदिर 1231 में वास्तुकला और तेजपाल वास्तुपाल और तेजपाल नामक दो भाइयों द्वारा बनवाया गया था। किसके द्वारा बनवाया गया था? दिलवाड़ा का जैन मंदिर। तो वास्तुपाल और तेजपाल नामक दो भाइयों ने इसका निर्माण कराया था। नेक्स्ट है दोस्तों सन टेम्पल मोधेरा किस वंश के शासकों द्वारा बनाया गया था? तो ये चालुक्य डायनेस्टी द्वारा बनाया गया था। सूर्य मंदिर का जो निर्माण करवाया था चालुक्य वंश के शासकों द्वारा करवाया गया था। 1226 से 27 ईस्वी में इसका निर्माण किया गया था। मधुरा Modhera village in Mehsana district में है और गुजरात के अंदर है। और किस नदी के किनारे पर है? तो पुष्पावती नदी के किनारे पर स्थित है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है अपना एलिफेंट केव्स। एलिफेंटा की गुफा मंदिर किस भगवान को समर्पित है? देखिए एलिफेंटा की जो गुफाएं हैं ये भगवान शिव को समर्पित हैं, dedicate to Hindu god Shivas and भगवान शिव को ये समर्पित हैं। एलिफेंटा की जो गुफाएं हैं, Elephanta island also called Gharapuri और पोरी आइसलैंड महाराष्ट्र। अन्य नाम इसके हैं घारापुरी गुफाएं हैं और इसको उन्नीस सौ सतासी में वर्ल्ड हेरिटेज में वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर शामिल किया गया। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों मीनाक्षी मंदिर। ये जो मीनाक्षी मंदिर है ये मदुरई के अंदर है। कहाँ पर है? मदुरई के अंदर और तमिलनाडु के अंदर स्थित है। अब ये देखिए जो तमिलनाडु है ये साउथ के अंदर पड़ता है, दक्षिण भारत का हिस्सा है। तो ये किस शैली के अंदर बना होगा? तो द्रविड़ शैली के अंदर बना हुआ मंदिर है। किस शैली के अंदर बना हुआ है? द्रविड़ शैली के मंदिर, द्रविड़ शैली के अंदर बना हुआ ये मंदिर है। मदुरई के अंदर स्थित है और किस नदी के किनारे पर है? तो वैगई नदी के किनारे पर है। जस्ट वैगई के नदी के ही बिल्कुल पास में पड़ता है, लगभग तीन चार किलोमीटर दूर है। वैगई नदी दक्षिण किनारे पर ऐतिहासिक हिंदू मंदिर है। अन्य नाम मीनाक्षी मंदिर का जो दूसरा नाम है ये है सुंदरेश्वर मंदिर या मीनाक्षी अम्मा मंदिर भी इसको कहा जाता है। यह भगवान शिव सुंदरेश्वर और उनकी भार्या देवी पार्वती मीनाक्षी देवी को समर्पित है। नेक्स्ट है निर्माता, इसको किसने बनवाया था? तो कुलशेखरा पांड्या ने इसको बनवाया था। राजा कुल कुलशेखरा पांड्या ने इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है बृहदेश्वर टेम्पल। तो ये तमिलनाडु के तंजावुर में कावेरी नदी के दक्षिण तट पर स्थित शिव को समर्पित है। भगवान शिव को समर्पित है बृहदेश्वर का मंदिर, जो कि कावेरी नदी पर है, जो कि साउथ साउथ इंडिया की ओर पड़ती है। ये भी आपका द्रविड़ शैली के अंदर बनाया गया मंदिर है, तमिलनाडु के अंदर स्थित है।
इसको राजराजा चोल फर्स्ट ने इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों विताला टेम्पल। विताला टेम्पल किस स्मारक समूह का भाग है? देखिए विताला टेम्पल के बारे में जानकारी लेते हैं तो Vittala temple group of monuments of at Hampi. मतलब देखिए जो हम्पी है, ये देखिए हम्पी जो है ये कर्ना कर्नाटक के अंदर स्थित है और कभी ये विजयनगर की राजधानी हुआ करता था। वही विजयनगर जिसकी स्थापना हरिहर और बुक्का दो नामक भाइयों ने की थी, ठीक है। तो यही वह हम्पी है और हम्पी विताला टेम्पल यहीं पर स्थित है हम्पी के अंदर कर्नाटक में। ए, इनमें कृष्ण मंदिर परिसर, नरसिंह गणेशा मंदिरों की हेमकुता समूह, अच्युताराय मंदिर परिसर, विट्ठल मंदिर परिसर, पट्टाभिराम मंदिर परिसर और लोटल लोटस महल परिसर स्थित हैं इसके अंदर। हम्पी विजयनगर की साम्राज्य की राजधानी थी जो कि कहाँ पर है? तुंगभद्रा नदी के किनारे पर है। किस नदी के किनारे पर? तुंगभद्रा नदी के किनारे पर स्थित है। विट्ठल रुक्मणी मंदिर भी यहाँ पर है, यानी कि ये जो विट्ठल रुक्मणी मंदिर है ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र के अंदर है। नेक्स्ट बात करें, इसको वर्ल्ड हेरिटेज, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल किया गया था और उन्नीस सौ सता उन्नीस सौ छियासी के अंदर इसको शामिल किया था विताला टेम्पल को। Group of monumental Mahabalipuram, Mahabalipuram के जो मंदिर हैं ये जो हैं ये कहाँ पर स्थित हैं? तमिलनाडु के अंदर स्थित हैं। Pancharathas, Ganesha Rath, cave temple, descent of Gangas, Shore temple, Olakaswara temple, Mukunda Nair Nayanar temple, Pidari Rath, Veliyan Katiya Rath, ये सभी के सभी कहाँ पर हैं? तमिलनाडु के अंदर स्थित टेम्पल हैं। तो इसमें से जो इम्पोर्टेंट है वो आपको एक ही याद रखना है, महाबलीपुरम का मंदिर और विट्ठल रुक्मणी मंदिर और विताला का मंदिर, बाकी कुछ आपको याद नहीं रखना है। नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों तो ब्लैक पैगोडा का मंदिर, जिसे सूर्य मंदिर, कोणार्क का मंदिर कहते हैं, ये पूरी पूरी उड़ीसा के अंदर स्थित है। यही क्वेश्चन रिपीट है और राजा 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 नरसिंहदेव फर्स्ट ने इसका निर्माण करवाया था। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट इसी पर आधारित कुछ क्वेश्चंस हैं। निम्न में से मंदिर संबंधित स्थान कौन से सुमेलित कीजिए। तो खजुराहो के मंदिर आंध्र प्रदेश के अंदर, लिंगराज मंदिर उड़ीसा, बृहदेश्वर मंदिर और तिजारा जैन टेम्पल। अगर बात करें खजुराहो के मंदिर के लिए तो यहाँ पर ये स्थान सुमेलित करने लायक इसमें गलत है। खजुराहो के मंदिर कहाँ पर हैं? तो ये मध्य प्रदेश के अंदर स्थित हैं और इनका निर्माण किसने करवाया था? चंदेल शासकों ने करवाया था। लिंगराज मंदिर यह भुवनेश्वर के उड़ीसा में स्थित है, डेडिकेट टू गॉड शिवा, भगवान शिव को समर्पित है। ययाति केसरी के जो टेम्पल है ग्यारहवीं शताब्दी में सोमवंशी डायनेस्टी द्वारा इसको बनाया गया था। बृहदेश्वरा टेम्पल तंजावर तमिलनाडु, खजुराहो मंदिर मध्य प्रदेश और तिजारा जैन टेम्पल अलवर राजस्थान के अंदर है। तिजारा जैन टेम्पल अलवर राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों तो नेक्स्ट है पद्मनाभ स्वामी टेंपल। देखिए जो पद्मनाभ स्वामी टेंपल है ये कहाँ पर है? केरला के अंदर है। केरला में तिरुवनंत तिरुवनंतपुरम के अंदर, तिरुवनंतपुरम केरला के अंदर है पद्मनाभ स्वामी टेंपल। और ये भी आपका द्रविड़ शैली के अंदर बनाया गया, द्रविड़ शैली के अंदर बना है। यह एक प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है, चेरा स्टाइल द्रविड़ शैली स्थापत्य कला के अंदर बना हुआ है। आ, वही क्वेश्चन रिपीट है। दिलवाड़ा का मंदिर ये आदिनाथ और नेमिनाथ ने बनाया था और इसके दो भाग हैं, दो प्रमुख मंदिर हैं, बिमल बासाही मंदिर और लुन बासाही मंदिर। वास्तुपाल और तेजपाल नामक दो भाइयों ने इसका निर्माण कराया था। राजस्थान के माउंट आबू में स्थित है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट देख लेते हैं। हिंदू मंदिर शैली में कौन से हिस्से में रिक्त स्थान है, तो ये आप लोग एक बार देख लीजिएगा। कांची कैलाश कैलाशनाथार जो मंदिर है ये पल्लव वंश के द्वारा बनाया गया था, नरसिंहदेव द्वितीय द्वारा। कंदुका पहाड़ी पर स्थित मुर्देश्वर टेम्पल किस राज्य में स्थित है, तो उत्तर उत्तरा कन्नड़ा यानी कि कर्नाटक के अंदर स्थित है। चलिए दोस्तों, तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके यार चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सअप जहां जहां आप शेयर कर सकते हैं वहां शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपका कोई भी किसी प्रकार का क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, आपके कमेंट का आंसर पाँच से दस मिनट के अंदर दे दिया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।